आईटीआई के छात्रों के लिए एक और अच्छी खबर है कि परमाणु ऊर्जा विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में जो है अप्रेंटिसशिप की जगह निकली हुई है। बहुत अच्छी कंपनी है परमाणु ऊर्जा विभाग, आप लोग जानते हैं। उसमें नाभिकीय ईंधन जो है सम्मिश्र यानी कि nuclear fule complex के लिए जो है वो जगह निकली हुई है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। काफ़ी ज़्यादा मात्रा में और काफ़ी ज़्यादा ट्रेड में जो है वो जगह निकली हुई है। एक सुनहरा मौका है अप्रेंटिसशिप करने का यहाँ पर। और जब यहाँ से अप्रेंटिसशिप कर लेंगे तो भविष्य में यहाँ से अगर कोई रेगुलर जॉब निकलती है तो उसमें अप्रेंटिसशिप वाले छात्रों को जो है वो ज़्यादा वेटेज दिया जाता है, ये जो है निश्चित है। तो अगर आप परमाणु ऊर्जा विभाग में अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो सरकारी कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार की कंपनी है, अच्छी कंपनी है। आप लोग सब जानते होंगे परमाणु ऊर्जा विभाग के बारे में, तो आप लोगों को मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आज मैं आपको वीडियो पूरा बता रहा हूं जिसमें मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। और वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो चैनल मैं iTi360Degrees चलाता हूँ, मैं खुद गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज में टीचर हूँ और सभी बच्चों के हेल्प के लिए चैनल चला रहा हूँ। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लें, ताकि मैं यहाँ से जो भी जानकारी आप लोगों के लिए दूँ निःशुल्क आप तक पहुँचती रहे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं advertisement for engagement of ITI trade apprentice for the year of 2022 and 23। बात करें सबसे पहले तो एक साल की ही ट्रेनिंग होगी, एक साल की ही अप्रेंटिस होती भी है। यहाँ पर सबसे पहली बात करें तो टोटल जो है चौदह ट्रेड के लिए जगह निकली हुई है। कौन कौन से ट्रेड के लिए जगह निकली हुई है यहाँ पर आप लोगों को दिखा देते हैं। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर ट्रेड के नाम है, फिर नंबर ऑफ वैकेंसी हैं और स्टाइपेंड कितनी होगी, मतलब वहाँ पर सैलरी कितनी होगी। अप्रेंटिस के दौरान आपको सबको पता है कि आठ हज़ार तक ही सैलरी रहती है, उससे कम ही रहती है। क्वालिफिकेशन यहाँ पर है। तो सबसे पहले बात करें तो अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट के लिए सात जगह हैं, इलेक्ट्रीशियन के लिए छब्बीस हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक सत्ताईस, फिटर के लिए एक सौ उन्नीस, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए छः, लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट के लिए आठ, मशीनिस्ट के लिए सत्रह, केमिकल प्लांट ऑपरेटर के लिए पाँच, टर्नर के लिए सत्ताईस, कारपेंटर के लिए दो, कोपा के लिए चौहत्तर, डीजल मैकेनिक के लिए दो, प्लम्बर के लिए दो और बात करें वेल्डर के लिए तो टोटल इक्कीस वैकेंसी। अगर हम सभी ट्रेड का मिलाएं चौदह ट्रेड का तो तीन सौ पैंतालीस वैकेंसी है। और बात करें यहाँ पर सैलरी की, स्टाइपेंड की बात करें तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जो ट्रेड है एक सौ नौ तक उसकी सैलरी आठ हज़ार पचास है और जो ग्यारह से लेकर चौदह तक हैं उनकी सैलरी जो है वो सतहत्तर सौ है। और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो टेंथ पास होना चाहिए और जिस ट्रेड में आप हैं उस ट्रेड में आपको आईटीआई पास होना चाहिए, ये इसकी क्वालिफिकेशन है। अब बात करें कि जो है बाकी apprenticeship India dot G O V dot in से आप लोगों को अप्लाई करना होगा। अप्लाई कैसे करना है मैं बताऊंगा, उसका एक प्रोसीजर है, पूरा प्रोसीजर मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले तो आप लोगों का जो अप्रेंटिसशिप वेबसाइट है apprenticeship India dot G O V dot in, उस पर आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, कंप्लीट प्रोफाइल फिल होनी चाहिए। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया और ना ही करना जानते हैं, ना ही प्रोफाइल अगर आप पूरा फिल करना जानते हैं, तो उसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग उससे रजिस्ट्रेशन कर लें ऑफिशियल वेबसाइट पे। वहीं से अगर आपकी कहीं से भी अप्रेंटिस करते हैं, चाहे रेलवे से, चाहे न्यूक्लियर पावर प्लांट से, चाहे सेल से, भेल से, गेल से, कहीं से भी अगर आप अप्रेंटिसशिप करेंगे तो आपको अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसमें आप लोग एक ही बार रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आप लोग जो है पहले सही से रजिस्ट्रेशन करिए उस पर, चाहे फिर अप्रेंटिस आप कहीं से भी करेंगे तो उसी पोर्टल से जो है आपका सारा काम होना है। तो आप एक ही बार रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो आप चाहे अभी कर लीजिए, चाहे जब अप्रेंटिसशिप कहीं से करें तब कर लीजिए, तो पहले ही आप करके रखेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। तो फिर यहाँ पर हम बात करते हैं इसी पोर्टल से अप्लाई होगा, अप्लाई कैसे होगा मैं आपको बताऊंगा। अब बात करें तो यहाँ पर लास्ट डेट क्या है, तो पाँच नवंबर इसकी लास्ट डेट है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसीजर जो होगा वो शॉर्ट लिस्ट होगा मेरिट लिस्ट के आधार पर। मेरिट लिस्ट के आधार पर कैसे होगा, किस क्लास की मेरिट लगेगी, तो यहाँ पर पॉइंट नंबर टू आप लोग देख सकते हैं। Candidate shall be selected on the main merit basis percentage of marks of qualifying examination, मतलब आपका आईटीआई के मार्क्स के बेसिस पे मेरिट लगेगी। अगर दो आईटीआई के कैंडिडेट की सेम मेरिट है तो फिर उनके टेंथ क्लास की मार्क्स जो है मार्क्स देखे जाएंगे, उसके आधार पर तय किया जाएगा कि मान लीजिए कि दो छात्रों के मान लो कि पचासी परसेंट है आईटीआई में, दोनों का जो है सिलेक्शन हो रहा है, दोनों के सेम मार्क्स हैं। अब इन दोनों को क्या किया जाएगा, इनके अगर दोनों के सेम मार्क्स हैं फिर इनके टेंथ का परसेंटेज देखा जाएगा, जिसका ज़्यादा है टेंथ में उसको जो है सेलेक्ट कर लिया जाएगा, दूसरे वाले को सेलेक्ट नहीं किया जाएगा। और बात करें जो है date of commencement of training, training कब से स्टार्ट होगी, मेल के थ्रू आपको जो है बताया जाएगा। जनरल इंस्ट्रक्शंस की बात करें तो यहाँ पर लिखा है कि आ, किसी भी प्रकार का एम्प्लॉयमेंट या मतलब ये एक प्रकार की ट्रेनिंग है, किसी प्रकार की जॉब की यहाँ पर जो है तुरंत सिलेक्शन की गारंटी नहीं है, जॉब नहीं दी जाएगी, मतलब ट्रेनिंग करिए, जॉब जब निकलेगी तो उसमें आपको वेटेज दिया जाएगा। बात करें एज की तो age should not be less than eighteen year, तो आप लोगों का जो एज है वो अट्ठारह साल से कम नहीं होना चाहिए। बाकी बात करें कैंडिडेट ऑफ जो है technician ITI apprentice must have registered, आपको अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट है वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, वहीं से आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई कैसे करना है वो मैं अभी बता दूंगा, स्टेप बाय स्टेप उसका प्रोसेस है। कैंडिडेट को जो भी चीज़ें होंगी वो सारी चीज़ें मेल पे बताई जाएंगी और कैंडिडेट जो पोस्ट ग्रेजुएट अगर कोई है तो उसको यहाँ पर अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। फिर reservation as per government rule के अनुसार आपको रिजर्वेशन मिलेगा। फिर वेरिफिकेशन कैंडिडेट्स आपका वेरिफिकेशन होगा जब आप वहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको एक वेरिफिकेशन देना पड़ेगा, एक मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा और एक पुलिस वेरिफिकेशन भी आपको देना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देनी पड़ेंगी। यहाँ पर आप लोग जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए फिजिकली बुलाया जाएगा, तो फिजिकली वहाँ पर जाना पड़ेगा आपको। तो आपको टेंथ की मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगेगा, आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट अगर कोई आपकी जनरल से अलावा कोई कास्ट है तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट लगेगा। तो जैसे ही आपके मेल पर अगर सिलेक्शन का कुछ आ जाए तो आप तुरंत जो है अपना पीवीआर करा लेना, क्योंकि पीवीआर कराने में दस दिन का समय लग जाता है, तो पीवीआर आप लोग जो ज़रूर करा लेना है जब सिलेक्शन का मेल आपके ऊपर आपके जो है मेल पर आ जाए। एक अकाउंट का सेविंग अकाउंट का पासबुक लगेगा, hard copy of online application form जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसका, कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट लगेगा, passport size sorry photo copies of all above mention documents, जितने ऊपर डॉक्यूमेंट्स दिए हैं इनके ओरिजिनल फोटो कॉपी दोनों लगेंगे, चार जो है वो पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी लगने वाली हैं। फिर और भी इसमें चीज़ें हैं कि टी ए डी ए आने जाने का नहीं दिया जाएगा, और भी चीज़ें इसमें हैं, बहुत सारी चीज़ें आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब बात करते हैं कि कैसे अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जब आप अप्रेंटिसशिप इंडिया वाला apprenticeship India dot G O V dot in official website खोलेंगे तो कैंडिडेट पे जाएंगे। कैंडिडेट जाने के बाद आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने करना मैंने बता दिया, आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तो आप जो है मेल आईडी और पासवर्ड डाल के अपना जो है लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप लोग जैसे ही लॉगिन करेंगे तो देखिए यहाँ पर आएगा, जैसे ही आप कोई अपनी प्रोफाइल लॉगिन कर लेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आएगा अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़। तो इस अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ पे आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आ रहा है search search by establishment name. तो यहाँ पर आप लोगों को क्या uh, जो है सर्च करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है। देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं, तो आपको यहाँ पर जो सर्च करना है वो सर्च करना है ये वाली चीज़ें, ये nuclear fule complex Hyderabad, ये वाली चीज़ आपको वहाँ पर सर्च करनी है। इस्टेब्लिशमेंट अपॉर्चुनिटी में जाके search upon search by establishment name, तो यहाँ पर आपको करना है nuclear fule complex, जिसके लिए जगह निकली हुई है, nuclear fule complex के लिए जगह निकली हुई है। तो यहाँ पर जैसे ही आप सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ आ जाएंगी। तो जैसे इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए, केमिकल प्लांट के लिए, जैसे कोई कोपा है तो कोपा जो है यहाँ पर आ गया, COPA computer and system administrative assistant. तो यहाँ पर आप लोगों को जो है nuclear complex, nuclear fuel complex, यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आएगा। इस ग्रीन वाले पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे ही मान लो कोई इलेक्ट्रीशियन वाला है तो अपनी वैकेंसी पे क्लिक करेगा, कोई कोपा वाला है तो अपनी वैकेंसी पे क्लिक करेगा। तो ऐसे जो है आप लोग अपनी वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और फिर ये आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। मतलब सब फर्स्ट स्टेप आपको अप्रेंटिसशिप साइट पे रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं कंप्लीट, जैसे ही मैंने वीडियो बनाया है आप उससे रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस्टेब्लिशमेंट सर्च में जाएंगे और यहाँ पर establish search by establishment name और नेम में आप टाइप करेंगे nuclear fule complex और फिर अपनी ट्रेड के अनुसार जो है अप्लाई के बटन आएंगे। डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड के लिए अपनी ट्रेड में आप लोग जो है अप्लाई कर दीजिएगा। आशा करते हैं कि आपको फॉर्म भरना आ गया होगा और सारी अगर आपकी डिटेल इससे एजुकेशन क्राइटेरिया और सारी डिटेल अगर आपकी मैच कर जा रही हैं, जो भी एलिजिबिलिटी है वो आपका मैच कर जा रहा है, तो आप लोग फॉर्म भरना चाहते हैं तो बिल्कुल आराम से फॉर्म भर सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद।